Hello friends, welcome to saleem ki gali. और आज दोस्तों ये वीडियो भी एक सब्सक्राइबर की रिक्वेस्ट पर है और उनका कमेंट ये था कि मेरी सेंट्रो का Steering wheel टूट चुका है तो उसको चेंज करके दिखाओ। और दोस्तों मैं अपना Steering wheel तो रिप्लेस नहीं करने वाला हूँ इस वीडियो में, लेकिन हाँ इतना जरूर करूंगा इस वीडियो में कि आपको Steering wheel मैं अपना निकाल के दिखा दूंगा और दोबारा से उसको कैसे लगाना है वो भी करके दिखा दूंगा। तो दोस्तों ये वीडियो इसी टॉपिक पर है। तो ये है हमारा सेंट्रो का Steering wheel. और दोस्तों इसको खोलने के लिए हमें सबसे पहले जो है अपना हॉर्न पैड, जो इसके ऊपर हॉर्न पैड होता है हमारा, इसको खोलना पड़ेगा। तो हॉर्न पैड को खोलने के लिए सिंपली जो है इसके पीछे जाना पड़ेगा हमें, Steering wheel के पीछे। और इसके पीछे जो है ये तीन स्क्रू होते हैं, एक यहाँ पर और एक इधर और एक दूसरे साइड होता है, इसके अपोजिट साइड। मैं आपको दिखा देता हूँ ये वाला। तो ये वाले तीनों स्क्रू हमें खोलने होंगे, तभी हमारा इस हॉर्न पैड जो है यहाँ से रिमूव हो पाएगा। तो जल्दी से दोस्तों मैं आपको ये तीनों स्क्रू खोल के दिखा देता हूँ। तो वीडियो को मैंने थोड़ा फास्ट कर दिया है ताकि आप लोगों का भी टाइम बच सके। और दोस्तों ये तीनों स्क्रू खोलने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि इसमें जो है हमारे हॉर्न पैड का जो हॉर्न का वायर होता है वो हटाना पड़ेगा, तभी हमारा हॉर्न पैड बाहर निकल के आएगा। तो दोस्तों हमारे तीनों स्क्रू खुल चुके हैं और अब सिंपली जो है हमारा जो हॉर्न पैड होता है इसको ऊपर को उठाना है ऐसे, और इसमें जो एक वायर लगा होता है हॉर्न का, जिससे हमारा हॉर्न वर्क करता है। ये मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ पे लगा है। ये देख सकते हो दोस्तों ये वाला वायर, इसको सिंपली जो है यहाँ से अनप्लग कर देना है कुछ इस तरीके से, और हमारा हॉर्न पैड यहाँ से अलग हो जाएगा। तो मैं इसको साइड पे रख देता हूँ। और उसके बाद ये जो हमारा स्टीयरिंग में आपको बोल्ट दिख रहा होगा, तो इस बोल्ट को खोलना होगा। तो इसके लिए हमें चाहिए उन्नीस नंबर का टूल। अगर आपके पास ये टूल नहीं है तो आप उन्नीस नंबर की चाबी भी यूज कर सकते हो, जिसे देसी लैंग्वेज में उन्नीस नंबर का पाना भी बोलते हैं। तो अब मैं इस बोल्ट को आपको खोल के दिखा देता हूँ। दोस्तों इस बोल्ट को खोलने के लिए थोड़ी सी जान लगानी पड़ेगी, क्योंकि ये इतनी आसानी से खुलने वाला नहीं है और ये मुझसे खुल भी नहीं रहा है, तो मुझे इसमें किसी की हेल्प लेनी पड़ेगी। तो जैसे मेरे दोस्त ने स्टीयरिंग को कस के पकड़ लिया है, तो आप भी किसी की हेल्प लेके स्टीयरिंग को ऐसे पकड़वा लेना और उसके बाद जो है बोल्ट को खोल लेना, तो ये इजीली ऐसे खुल जाएगा एकदम से। तो अब मैं जल्दी से आपको इस बोल्ट को खोल के दिखा देता हूँ। और दोस्तों स्टीयरिंग का बोल्ट तो हमारा खुल गया है और इसके बाद जो इसके बोल्ट के नीचे एक लोहे की वार्शल होती है, उसको पकड़ के सिंपली निकाल लेना है बाहर। और दोस्तों एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता देता हूँ, स्टीयरिंग को बाहर निकालने से पहले स्टीयरिंग को बिल्कुल सेंटर में रखना है, क्योंकि जब हम अपना दूसरा स्टीयरिंग इसमें इंस्टॉल करेंगे तो कहीं उसकी पोजीशन ना बिगड़ जाए, इसलिए इसको सेंटर में रखना है। और इसके बाद इसको निकालने के लिए इस पे जो है चारों तरफ ऐसे मुक्का बना के मारना है, ठीक है दोस्तों, स्टीयरिंग के ऊपर। तो मुझे लग रहा है कि ये ऐसे खींचने से और मुक्का मारने से शायद बाहर ना निकले, क्योंकि जब स्टीयरिंग को लगे हुए काफी टाइम हो जाता है तो वो इतनी आसानी से बाहर नहीं निकलता। तो इसीलिए मुझे दूसरा तरीका अपनाना पड़ रहा है स्टीयरिंग को बाहर निकालने के लिए। तो सिंपली जो है इसके बोल्ट को वापस लगाना है, पूरा टाइट नहीं करना है बोल्ट को, सिर्फ उतना अंदर करना है जितना कि हमें इस पे चोट मारने पे थोड़ा स्पेस मिल सके। पूरा अंदर नहीं करना है और बाहर भी नहीं रखना है, नहीं तो इसकी चूड़ी खराब होने का खतरा रहता है। तो अब मैंने इस पे चोट मारने के लिए एक रॉड लिया है, आप कैसी भी रॉड ले सकते हो। और सिंपली जो है इस पे एक हथौड़े से इस पे चोट मारनी है। तो दो तीन बार इसके ऊपर चोट मारेंगे तो ये हमारा स्टीयरिंग लूज होके बाहर निकल आएगा। तो देख सकते हो दोस्तों, जैसे कि मैंने इस पे दो तीन बार हथौड़े से इस पे हिट किया तो ये हमारा स्टीयरिंग यहाँ से लूज हो गया है और सिंपली जो है बोल्ट को मैंने बाहर निकाला और हमारा स्टीयरिंग भी बाहर आ चुका है। तो आप भी जो है ऐसे ही कुछ तरीका अपना सकते हैं। वैसे अगर आपका स्टीयरिंग जो है बिना चोट मारे ही निकल जाए तो ज़्यादा अच्छा है, अगर नहीं निकलता है तो आप भी हथौड़े से इस पर हिट करके जो है स्टीयरिंग को बाहर निकाल सकते हैं। और दोस्तों जो Steering wheel के पीछे कवर होता है उसे भी मैंने बाहर निकाल दिया था, जिसे मैं अब लगाने जा रहा हूँ वापस से। लेकिन मैं आपको ये बात बता देना चाहता हूँ कि आप Steering wheel के पीछे के कवर को ना निकालें, क्योंकि इसे निकालने से ना तो कोई फ़ायदा होता है ना कोई नुकसान होता है। तो इसे निकालने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं जल्दी से पहले इसको बंद कर देता हूँ, फिर आपको दिखा देता हूँ कि दोबारा से हमें स्टीयरिंग को कैसे वापस लगाना है। तो कवर को तो मैंने वापस लगा दिया है, अब लगा लेते हैं अपने स्टीयरिंग को। तो समझो कि ये हमारा नया स्टीयरिंग है, तो इसको लगाने के लिए सिंपली हमें जो है इसका सेंटर देखना है कि हमारा स्टीयरिंग बिल्कुल सीधा है, जैसे हमने निकाला था वैसे ही है, और इसको सिंपली अंदर घुसा देना है इसमें। और Steering wheel को हाथ से हल्के हल्के मूव करना है ताकि जो रोड में कट बने होते हैं वो इसमें जो है सेट हो जाए। जैसे कि मैं आपको करके दिखा रहा हूँ, कुछ इस तरीके से करना है। और हमारा स्टीयरिंग पूरा अंदर नहीं जाएगा, क्योंकि जब हम बोल्ट इसमें लगा के और कसेंगे तभी ये हमारा स्टीयरिंग बोल्ट के सहारे से जो है अंदर जाएगा। और जब वार्सल डालने के बाद इसमें हम बोल्ट लगाएंगे तो वो बोल्ट इतनी जल्दी लगेगा नहीं, क्योंकि हमारा स्टीयरिंग उतना अंदर गया नहीं जितना उसे जाना चाहिए था। तो इस बोल्ट को जो है अपने हाथ से जो है कसना है थोड़ा सा, तभी वो सेट होएगा। उसके बाद जब उसमें थोड़ी सी चूड़ी उसकी फिट हो जाए, उसके बाद हमें उन्नीस नंबर का जो हमारा टूल है उससे उसको कसने लगेंगे। तो अब मैं जल्दी से आपको जो है इसको कस के दिखा देता हूँ। और दोस्तों मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं या मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं सेंट्रो की अलग अलग टॉपिक पर हर हफ्ते वीडियो डालता रहता हूँ। तो Steering wheel तो हमारा लग गया है, अब इसके बाद जो है हमें हॉर्न पैड लगाना है। तो हॉर्न पैड लगाने के लिए जो है सिंपली हॉर्न का जो वायर होता है पहले उसको कनेक्ट करना है। तो मैं पहले हॉर्न का वायर कनेक्ट कर देता हूँ और ये हमारा हॉर्न का वायर कनेक्ट हो चुका है। और सिंपली जो है हॉर्न को इसके ऊपर रख देंगे स्टीयरिंग के ऊपर, और जो इसके तीन स्क्रू होते हैं जो पीछे के साइड होते हैं वो लगा देंगे। तो मैं आपको पहले तीन स्क्रू इसके कस के दिखा देता हूँ, उसके बाद इसको चेक करेंगे हमारा हॉर्न वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है।
तो दोस्तों आप भी अपनी सेंट्रो में इस तरीके से Steering wheel को चेंज कर सकते हैं। आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, अगली वीडियो आने तक के लिए बाय दोस्तों।